Hello friend, good morning, welcome back to my new blog. आप सभी कैसे हैं? आई होप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज सुबह सुबह मैं ये वीडियो लेकर आ गई हूँ और सुबह का नौ बज रही है फ्रेंड, और बच्चे स्कूल गए हैं, मतलब मेरा बेटा स्कूल गया, आज एग्ज़ाम था और आज है दिन है बुधवार बाईस तारीख। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा साफ़ सफाई कर रही हूँ और कुछ चादर है वो सब धोऊंगी मैं। और काफ़ी आवाज़ हो रही थी फ्रेंड। और यहाँ देखिए कितना धूल मट्टी सब निकली है। तो ये मशीन हस्बैंड जी ऑफिस से लेकर आए हैं, तो ये सब मैं करूँगी। आज बहुत सारा काम है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ देखिए, आप देख पा रहे होंगे कितना धूल मट्टी निकली है और बहुत ही धूल निकली घर से फ्रेंड। और पूरा अच्छे से साफ़ सफाई कर ली हूँ मैं। और अभी मैं नहाने जाऊँगी, तो नहाकर आप सबसे मैं मिल रही हूँ अभी। तो hi friend, welcome back to my new blog. आप सभी कैसे हैं? आइए सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और अभी मैं ऊपर जा रही हूँ और अभी दोपहर का एक बज रही है फ्रेंड। नहाया धोया पूजा पाठ सब हो गया है। और यहाँ पर मैं लौकी का पत्ती लेने आई हूँ फ्रेंड। चलिए आपको दिखाते हैं। आज मैं लौकी का पत्ती का कुछ बनाने वाली हूँ, बस वही रेसिपी शेयर करेंगे फ्रेंड। यहाँ देखिए तो फ्रेंड यहाँ मैं दिखा रही हूँ कटहल के पेड़ हमारी है, तो इसका सब्जी मैं ज़रूर बनाऊँगी, तो ये भी रेसिपी फिर कभी ज़रूर शेयर करूँगी। और यहाँ देखिए सीम का पौधा पापा लगाए थे, तो सीम भी हुई है फ्रेंड, तो सब्जी भी कभी ना कभी बनाऊंगी घर में। और यहाँ पर लौकी का पत्ती मैं तोड़ने आ गई हूँ साग, तो इसी का मैं रेसिपी शेयर करूँगी। आप मेरे वीडियो पर बने रहिएगा। आशा करती हूँ आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जो हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड यहाँ देखिए कितना सारा मैं कपड़ा धोकर पसारी हूँ। और यहाँ लौकी का पत्ता ले ली हूँ, इसका मैं कुछ बनाऊँगी, वही रेसिपी शेयर करूँगी। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड। और चलिए फ्रेंड किचन में जा रहे हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड मैं किचन में आ गई हूँ और यहाँ मेरी चावल बन रही है। यहाँ आलू उबलने के लिए बिठाया है, आलू का चोखा बनाऊंगी। यहाँ हमारी दाल बन गई है। तो चलिए फ्रेंड जल्दी से मैं चावल पहले उतार लेती हूँ। तो फ्रेंड आज दोपहर का सिंपल सा लंच बना रही हूँ, दाल चावल, आलू का चोखा और लौकी का साग जो है उसका मैं पकौड़ा बनाने वाली हूँ। तो यहाँ देखिए मैं आलू को उबाल रखी थी, तो प्याज को मैं फ्राई करी हूँ और फ्राई करके मैं चोखा बनाऊँगी। और इस तरह से चोखा बनाकर खाने में भी बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड। तो आज मैं प्याज को फ्राई कर ली हूँ, उसके बाद मैं आलू को डालकर नमक थोड़ा सा हल्दी दे दी और अच्छे से फ्राई करके निकाल लूँगी। तो ये भुजा हुआ मतलब भुना हुआ चोखा हो गया। तो इस तरह से हस्बैंड जी आज बोले थे बनाने के लिए, इसलिए मैं इस तरह का चोखा बनाई हूँ आलू का। और लौकी का पत्ती जो है उसका मैं पकौड़ा बनाने वाली हूँ फ्रेंड, बहुत ही अच्छी लगती है गर्मा गर्म। तो आज सिंपल सा मेन्यू है दोपहर का लंच।
कभी कभी मन होता है इस तरह से खाना खाने का फ्रेंड, हमेशा मसालेदार सब्ज़ी खाने का भी मन नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए आलू मेरी बन गई है, चोखा बना ली हूँ। अब कढ़ाई को धोकर अच्छे से फिर से मैं लौकी का पत्ती जो है उसका मैं पकौड़ा बनाऊंगी और उसमें प्याज, कच्चा मिर्च ये सब डालकर बनाऊंगी। और यहाँ पर देखिए कितना सुंदर लग रहा है चोखा। तो यहाँ देखिए साग को मैं धो ली हूँ, लौकी का साग, इसको मैं कट कर लूँगी और प्याज और कच्चा मिर्च भी काट के रखी हूँ, उसको भी मैं ऐड करूँगी फ्रेंड। तो बस आज मेरा दोपहर का इसी तरह का दिनचर्या जाती है फ्रेंड। और यहाँ देखिए प्याज और हरा मिर्च काटी हूँ, थोड़ा सा अजवाइन दूंगी, नमक, हल्दी और बेसन देकर मिला लूँगी और बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड पकौड़ा इस तरह से। और इसका साग भी बनती है, लौकी का साग। तो मैं आज साग नहीं बना रही हूँ, पकौड़ा बना रही हूँ। तो आप मेरे वीडियो पर बने रहिए और देखिएगा मैं किस तरह से बनाती हूँ। तो जितना पत्ता है मैं उसको धो ली थी, तो उसको मैं अच्छा से काट ले रही हूँ और उसके बाद मैं सारे मसाले को उसमें ऐड कर दूँगी। और गर्मा गर्म खाने में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड, हम लोग इस तरह से बीच बीच में बनाते हैं। तो यहाँ बेसन ऐड कर दी, नमक दे दी, हल्दी दे दूँगी और पानी अभी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि पत्ती में पानी है। तो पहले अच्छा से मिक्स करूँगी, तो पानी का अगर लगेगी तो पानी दूँगी, नहीं तो नहीं दूँगी। और यहाँ पर प्याज और हरा मिर्च दे दी और यहाँ देखिए अच्छे से मैं मिला ली हूँ और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर दे दूँगी और अजवाइन ऐड कर दूँगी। अजवाइन देने से पकौड़ा बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और गैस भी नहीं होती है। तो मैं हर पकौड़ा में अजवाइन देती हूँ। तो यहाँ पर थोड़ा सा और बेसन ऐड कर दी हूँ और अच्छे से मिला लूँगी और बहुत ही टेस्टी पकौड़ा बना था फ्रेंड। आप लोग ज़रूर इस तरह से बनाकर खाकर देखिएगा। तो यहाँ देखिए अच्छा से मैं ग्रेवी मिला ली हूँ और इधर मैं कढ़ाई बिठा दी। तेल हमारी गर्म हो चुकी है तो एक एक करके मैं पकौड़ा डाल दे रही हूँ। और मेरा बेटा भी स्कूल से आ गया है तो आ रहा है हाथ मुँह धोकर, तो खाना खा लेगा अभी। तो मेरा बेटा का फाइनल एग्ज़ाम चल रही है फ्रेंड, तो थोड़ा टाइम पर उसको भी देखना पड़ रहा है। इधर मेरा तबीयत भी ठीक नहीं थी फ्रेंड। तो चले फ्रेंड, बातों बात में मेरी पकौड़ा बन रही है और आप सभी को कैसा लग रहा है देखकर ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और हस्बैंड जी जब आएंगे तो उनके लिए बाद में मैं गर्मा गर्म निकालूंगी, सारी पकौड़ी मैं नहीं बनाऊंगी, सिर्फ अभी पापा जी और बच्चे सबके लिए मैं निकाल कर रख दे रही हूँ और जब हस्बैंड जी आएंगे तो उनके लिए गर्मा गर्म बना दूँगी। तो फ्रेंड बस हमारी दोपहर का सिंपल सा लंच, दाल चावल, आलू का चोखा और लौकी का साग जो है उसका पकौड़ी, बहुत ही अच्छी लगी थी फ्रेंड खाने में। तो फ्रेंड बस आज इतना ही छोटा सा वीडियो मैं डाली थी। आप सभी को मेरा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और हमारी ये lauki ki shaag जो है उसका मैं पकौड़ी बनाई हूँ, आप सभी को मेरा ये पकौड़ी कैसा लगा, ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आप लोग बनाकर खाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड गर्मा गर्म दाल चावल के साथ। और आप इसे चाय के साथ भी ले सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। और ये तो हेल्दी हो गया, साग सब्जी जितना खाए उतना ही शरीर के लिए हेल्दी होती है फ्रेंड।
तो बस आज मेरा यही मेनू था दोपहर का लंच, और सोचिए आप सभी के साथ मैं शेयर कर लेती हूँ। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सभी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय।